गुदाफरों बच्चों जब हम किसी भी एक्जाम की त्यारी करते हैं तो एक चीज हमारे दिमाग में यह रहता है कि चलो ठीक हमको पहले तो सब्जेट कंप्लीट करना है फिर उसकी शीट्स पगेरा प्रॉपर तरीके से कंप्लीट करना है फिर एक बहुत बड़ा मुद्द में 220 मिनट में 200 कोशन करने हैं तो टाइम बहुत बड़ा कम है हर कोशन के लिए लगभग 40 सेकंड चाहिए तो थोड़ा सा हम यहां पर कुछ स्ट्राटेजी के बारे में बात करें जो आपको डेफिनेटली काम आएगा और मैं यहां पर जो टॉपिक लेकर आया हूँ वो है शॉट नोट्स के फाइदे से भाई शॉट नोट्स के क्या क्या डिफरेंट फाइदे हो सकते हैं तो पहला पॉइंट आप देख सकते हैं मैंने जो यहां पर बता है कि that is a time saving क्या होता है कि आपने कुसी चैप्टर को पढ़ा अब जब किसी एक टीचर के साथ बैट के पढ अब यह जाए तो पिर वही कर रहे हो तो वह आपके लिए ज़्यादा काम करेगा क्योंकि एक गंटे में एक चैप्टर कंप्लीट होगा या फिर हो सकता है कि उसको बहुत शॉर्ट में आपका convert हो सकता है और वो ultimately कहीं न कहीं दस से पंदा मिनट में भी हो जाता है ठीक है यह है शॉट note के फाइदे तो time saving बहुत जरूरी है क्योंकि revision जो बार-बार revision करते हो नहीं तो जब मोटी सी किताब उठाके कॉपी उठाके जब आप लोग उसको पढ़ना चालू करते हो तो आपको यह नहीं पता चलता कि कितना important point है तो यहां पर short notes बनाने का पहला जो फाइदा है वो time saving है second जो फाइदा है कि जैसे मैं एसी ब्रीजेस वगेरा पढ़ाता हूं मैजर्मेंट में या किसी भी subject में ले लिए machines में ले लिए उसके जो different characteristics है input and output characteristic है basic electrical में ले लिए जो उसके two port network हो गया या transient का हो गया या फिर उसकी जो basic current और basic voltage पर different sources है वो जब है एक परने पर एक साथ लिखते हैं तो बहुत सारी चीज़े याद हो जाती है यह मानते हो कि नहीं मानते हैं तो हम comparison topic का बहुत आसानी तरीके से कर सकते हैं तो that is the comparison of the different topics in the minimal time बहुत कम समय में otherwise हैंने 15-20 page पल्टा आते हो फिर करते हो फिर करते हो वो time taking process है और हमारे पास केवल दो महीना बचा है इस आपको short notes की जरुद पढ़ जाती है यह वाली चीज़ है तो आपका है समय बच जाता है तो easy access लिखाए तो पहला चीज लिखाए कि जब mock test हो subject-wide test होगे तब सेकंड चीज है before the examination SSJ है 14 और 16 November को है आपको उसके पहले है बहुत सारी चीज़ें revise करनी पड़ेंगे लभग जैसे जैसे पांस दिन बचेंगे या चार दिन बचेंगे चीजों को बार बार revise करना पड़ेगा तो पूरी copy खोल के revise करोगे जिसे बहुते हैं गधा मज़दूरी एक होता घोड़ा और एक गधा दो होते हैं दोनों जानवर हैं पर गधे की हैं इतनी value नहीं है क्योंकि घोड़ा है एक smartly work करता हो और वो अपने काम में भागता है समय को हैं वो चीरते हुए जाता है वही आपको करना पड़ेगा यह आप गधा मज़दूरी करोगे तो आप थोड़ा कहीं न कहीं फच जाओगे तो यह हुए इसके फाइदे है तो short notes के यह 3 important फाइदे हमेशा आपको देखने को मिलेंगे अब हम चलते हैं कि short notes को कैसे बनाए पहली चीज आप short notes बनाने के पहले सबसे पहली चीज ध्यान पहले complete करिए उसकी theory अच्छे से complete करिए ठीक है पहला उसके बाद जो जैसे किसी paid courses ले जैसे हमारे विजहीव बैच हो गया सफलता बैच हो गया प्रहार बैच हो गया हम हमेशा ने शीट practice sheets वगेरा प्रोवाइड करते हैं तो वहां से आप लोग क्या कर सकते हैं वहां से ज क्या क्या include करना पड़ता है किशी भी short notes में क्या क्या आपको include करना पड़ता है पहली चीज कि भाया जो जितने भी formula है वो सब करो चाहे वो important लगे चाहे ना लगे सब formula उसके अंदर include होने चाहिए second चीज है कई बार जैसे power system हो गया measurement में हो गया machines में हो गया factual data बहुत होता ह जैसे machines में माली जै कि यह machine कहां कहां पर यूज होती है power system में की frequency की range क्या होती है आई रूस के बारे में क्या क्या चोटी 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 चीजे है ठीक है कौन सा कब वर्क करता है बहुत characteristic और important है कई बार जैसे हम लोग paid courses में पढ़ाते हैं या YouTube पढ़ाते हैं तो कुछ पा वो आपसे बहुत ज़्यादा अनुभवी है और वो जो आपको चीजे बताएगा वो कहीं न कहीं आपके मदद करेगा examination के लिए तो वो तो जरूर include करना and points where you stuck in the test यह सबसे important चीज है जब आप test perform करते हो तो कुछ ऐसे topic होते हैं जो आपको लगते हैं कि बहुत अच्छे है test में आपको पता चल जाता असलियत कि यह topic आपका कितना अच्छा है जब test देते हो उसके बाद कुछ ऐसे point मिलेंगे mock test दोगे तो कुछ ऐसे point मिलेंगे जहां पर तुमको यह पता चल जाएगा और यार यह तो बड़ा important concept है वहां से आप लोग यह note करोगे तो all in over आपको arrange जैसे करना है कि वो 40 40 50 50 pages के जो chapter है उसको anyhow एक से दो pages में कर दो sample देखना चाते हो तो पहले comment section में बताओ कि आपको यह जो अभी तक चीज़े पता चली समझ में आई अच्छा लगा तो teachers day पे हमारी तरफ से यह उपाहर है and I wish कि आप लोगों को अच्छा लगेगा तो चली है कि आप उसमें access ही नहीं कर पा रहे हैं मतलब आप है उसको easy से पढ़ पाओ और अच्छे से उसको याद कर पाओ तो देखिए मैंने क्या किया कि जैसे simple एक page लिया a4 size का और उसको मैंने 200 में ऐसे ठीक है इस तरीके से फोल्ड कर दिया मैंने single page रखा फोल्ड कर दिया तो measurement of resistance में आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि low resistance को कैसे classify किया है then emitter voltmeter method जो उसकी पहली आती है low resistance में वो बनाया Kelvin double bridge के जो important points है वो सब लिखा कैसे हम लोग किसी भी चीज़ को easily access करते हो question यहीं से बनेंगे आप इसके अलावा कभी question नहीं देखोगे मैं guarantee देखे बोल रह है बड़ा source समझ के यहां पर cover करने की कोशिस किया measurement of medium resistance में आप देख सकते हो मैंने कुछ diagram नहीं बना है क्योंकि अल्रेडी बना चुका हूं time meter voltmeter की जो method है उसको मैंने यहां पर include कर दिया और छोटे में देखो पूरा इतना सा आपको यहां से यहां तक का पूरा जो box है व यहां पर उसके जो फॉर्मले हैं important fund हैं वह मैंने लिख दिये क्या sensitivity है इस पर बहुत सारे question पूछे तो I think you are very much pretty much aware of all the fundamentals सब कुछ मैंने यहां पर cover करके दिया आप लोगों को फिर वैसे हाई resistance का हाई resistance में क्या क्या है जैसे loss of charge method केवल diagram बनाए उसके पॉइंट लिखे फिर मैंने आगे चला गया तो इसी तरीके से आप लोगों को भी cover करने second चीज में क्या क्या चीज है किस से मिलके बनता है collection का जो diagram होता है कहां पर guard wire होती है metallic sheet क्या होती है सब कुछ मैंने लिख दिया कहां पर use हो सकता है mega ohm meter कहां पर use हो सकता है बस उसका diagram बनाया यह चीज लिखी ठीक है हलका फुल का जहां पर मैं access कर सकता हूं वह आई विश्की आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से understand कर बहुत ही अच्छे तरीके से जुड़ सकते हो अभी क्या है कि उसका teachers day आज चल रहा है तो आप सबको हमाई तरफ से भी teachers day की हादिक सुपकाम ने उस उपलक्ष में हमने हैं बहुत सारी अच्छे खासे discount दी हैं अच्छे हमारे जितने भी paid courses है तो आप उनसे जूट सकते हो